मधुबन के बाबा मधुबन के बाबा मुरली वाले आपका क्या कहना आपका क्या कहना ओम शांते आज 1 जून 2024 के साकार मधुर महवा क्या है बाबनी का मीठे बच्चे तुम सब आपस में रूहानी भाई-भाई हो तुम्हारा रूहानी प्यार होना चाहिए आत्मा का प्यार आत्मा से हो जिस्म से नहीं कुश्चन है बाब ने अपने घर की वंडरफुल बात कौन सी सुनाई है शिव बाबा ने मूल वतन घर की वंडरफुल बात कौन सी सुनाई है जो भी आत्माई मेरे घर में आती है अपने अपने सेक्शन में अपने नमबर पर फिक्स होती है कभी हिलती दूलती नहीं वहाँ पर सब धरम की आत्माई मेरे नजदीक रहती है वहाँ से नंबर वार अपने अपने समय पर पार्ट बचाने आती है यह wonderful knowledge इस समय कल्प में एक बार तुम्हें मिलती है दूसा कोई यह knowledge नहीं दे सकता यह knowledge शिव बाबा देते हैं और कोई नहीं दे सकता ओम शान्ती बाबा बैठ बच्चों को समझाते बच्चे जानते हम आत्माउं को बाबा समझाते हैं और बाप अपने को आत्माउं का बाप समझते हैं ऐसे कोई समझते नहीं ना कोई कभी समझाते कि अपने को आत्मा समझो ये बाप ही आत्माओं को समझाते हैं इस ज्ञान की प्रालब तुम नई दुनिया में लेने वाले हो नमबरवार पुर्शार्थ अनुसार ये भी कोई सबी को याद नहीं रहता कि दुनिया बदलने वाली है बदलाने वाला बाप है यहां समुक बैठे हैं जब घर में जाते हैं तो सारा दिन धन्दे धोरी में लग जाते बाबा की श्रीमत है श्रीमत को अंडरलाइन करेंगे बच्चे कहीं भी रहते कहीं भी रहते खुई भी कारे करते मुझे याद करो जब कन्या होती है जानती है कि हमें कौन पती मिलेगा छित्र देखती है तो उनको याद ठैर जाती है कहां भी रहते एक दो को दोनों याद करते हैं इसे कहा जाता जिस्मानी प्यार ये है रोहानी प्यार रोहानी प्यार किसके साथ है बच्चों का रूहानी बाप के साथ और बच्चों का बच्चों के साथ तुम बच्चों का आपस में बहुत प्यार होना चाहिए यानि आत्माओं का आत्माओं के साथ रूहानी प्यार होना चाहिए ये शिक्षा अभी तुम बच्चों को मिलती है दुनिया के मनुष्यों को कुछ भी पता नहीं तुम सब भाई-भाई हो तो आपस में जरूर प्यार होना चाहिए क्योंकि एक बाप के बच्चे हो इसे कहा जाता रूहानी प्यार ड्रामा प्लेननसार सिरब पुर्शोतम संगम युक पर रूहानी बाप रूहानी बच्चों को समुक समझाते हैं और बच्चे जानते बाप यहां आए हुए हैं हम बच्चों को गुल-गुल पवित्र, पतित से पावन बनाकर साथ ले जाएंगे ऐसे नहीं यह कोई हाथ पकड़के ले जाते हैं सब आत्माई ऐसे उडएंगी जैसे टेडियों का जुंड जाता है उनका कोई गाइड होता है गाइड के साथ और भी गाइड्स होते हैं जो फ्रंट में रहते हैं सारा जुंड जब इकठा जाता है तो वह तो आवाज होती है सूरे की रोशनी को भी ढख देते हैं इतना बड़ा जुंड होता है तुम आतमों को तुम आतमों का भी कितना बड़ा जुंड है कभी गिंती भी नहीं कर सकते या मलशों की गिंती नहीं कर सकते पले आदम शुमारी निकालते हैं वो भी एक्कुरेट नहीं निकालते आतमा ही कितनी है वो हिसाब कभी निकाल नहीं सकते अंदाज लगाए जाता सत्यों में कितने मनुष्य होंगे क्योंकि सरफ भारती रह जाता तुम्हारी बुद्धी में है हम विश्व के मालिक बन रही है आत्मा जब शरी में है तो जीव आत्मा है तो दोनों इकठे सुक अत्वा दुख भोगते है ऐसे बहुत लोग समझते है आत्मा ही परमात्मा है कई मनुष्य जानते ही नहीं कि आत्मा का पिता है परमात्मा आत्मा ही परमात्मा नहीं भले ही दोनों का रूप एक जैसा है गुणोर शक्तियों में तो अंतर है वो कभी दुख नहीं भोगती नरलेप है बहुत इस बात से भी मुझते हैं कि हम अपने कौात्मा निश्य तो करें पर बाबा को कहां याद करें ये तो जानते हो बाब परमधाम निवासी है बाबा ने अपना परिचे दिया हुआ है श्री बाबा ने परिचे दिया कि मैं वहां का निवासी हूँ बाबा ने अपना परिचे दिया कहां भी चलते फिटते बाबा को याद करो बाब कहते मैं परमधाम से आता हूँ तुम्हारी भी आत्मा वहार से यहां आती है पार्ट बजाने यह ज्यान अभी मिलता है अब तुम देवता हूँ वहां तुम्हें याद नहीं रहता कि फलाने फलाने धरम के आत्माई उपर में है उपर से आकर यहां शरी धारण कर पार्ट बजाती है यह चिंतन वहां नहीं रचलता आगे यह पता नहीं था कि बाबा भी परमधाम में रहते हैं वहां से यहां आकर शरी में प्रवेश करते हैं अब वो किस प्रकार से शरी में प्रवेश करते हैं वो अपनी एड्रेस तो बताते हैं तुम अगर लिखो शिवबाबा केरोफ प्रजा पिता ब्रह्मा शिवबाबा केरोफ परमधाम तो परमधाम में तो चुठी नहीं जा सकती इसले लिखते हो शिवबाबा केरोफ ब्रह्मा फिर यहां की अड्रेस डालते हो क्योंकि तुम जानते हो बाबा यहां आते हैं इस रत में प्रवेश करते हैं शुर बाबा ब्रह्मातन में प्रवेश करते हैं यो तो आत्मा उपर रहने वाली है तुम सब भाई-भाई हो सदैव ये समझो हम आत्मा है इनका फलाना नाम है है ये आत्मा इस आत्मा के शरीर का फलाना नाम है आत्मा को यहां देखते हैं प्रंतो मरुष्य देगमान में आ जाते बाप देहिय भिमानी बनाते बावा केते अपने को आत्मा समझो मुझे याद करो इस समय बावा समझाते मैं यहां आया हूँ आकर बच्चों को ज्यान देता हूँ पुराने ओर्गंस लिये हैं इसमें मुख्य यह मुख्य है आखे हैं ज्यानमरित मुख्य से मिलता है गव मुख्य कहते हैं न श्यवावा ने ब्रह्मातन का धार लिया उसमें वावा कहते हैं मैं नेत्रों को भी यूज़ करता हूँ मुख को भी यूज करता हूँ इसले गव मुख कहते हैं अर्थार्थ माला का ये मुख है माता का ये मुख है बड़ी माता द्वारा तुम्हें एडॉप्ट करते हैं कौन करते हैं? शुव भाबा वो यहां है ना ये ज्यान सारा बुद्धी में रहना चाहिए मैं तुम्हें प्रजा पिता ब्रह्मा द्वारा एडॉप्ट करता हूँ तो ये माता हो गई गाया जाता तुम मात पिता हम बालक तेरे तुम्री कृपा से सुक घने रे तो वो सब आत्माउं का बाप है उनको माता नहीं कहेंगे वैं तो बाप ही है बाप से वर्सा मिलता है फिर माता चाहिए वो यहां आते हैं अब तुम्हें मालूम पड़ा बाप उपर में रहते हैं हम आत्माई उपर रहती हैं फिर वहां से यहां आती हैं पार्ट पजाने के लिए दुनिया इन बातों को नहीं जानती तो ठिकर बितर में कह देते हैं फिर तो अंगिनत हो जाए इससे कहते घोर अंधियारा गायन है ज्यान सुर्य प्रगटा अज्यान अधेर विनाश इस समय तुम्हें ज्यान है यह है रावन राज्जे जिस कारण अंधियारा है वहां तो रावन राज्जे होता नहीं इसले कोई विकार नहीं दे अभिमान में नहीं वहां आतम अभिमानी रहते हैं आतम को ज्यान है अब छोटा बिच्चा है अब हम जवान बन गए अव्रिद शरी हुआ इसले अभि यह शरी छोट दूसरा लेना है वहां ऐसा नहीं कहते फलाना मर गया वहां कभी ऐसा नहीं कहते फलाना मर गया वो तो हैई अमर लोग खुशी से एक शरी छोट दूसरा लेते हैं अभी आयूपूरी हुई ये छोड़ नया लेना है इसलिए सन्यासी लोग सरब का मिसाल देते हैं मिसाल वास्तों में बाब का दिया हुआ है वो फिर सन्यासी लोग उठा लेते बाबा कहते ये जो आत्मा में ये जो ज्यान में तुम्हें देता हूं ये प्राई लोग पोचाता है बाब की अक्षर भी है तो चित्र भी है प्रन्तु जैसे आटे में नमक तो बाबा अर्थ समझाते जैसे सरब पुरानी खाल छोड़ देता है और नई लेता है उसके लिए ऐसा नहीं कहेंगे कि एक शरी छोड़ दूसरे में परवेश करते हैं नई खाल वदलने का एक सरब का ही मिजाल है ये खाल उनकी देखने में भी आती है यह से कपड़ा उतारा जाता वैसे सरब भी खाल छोड देता है और दूसरी मिल जाती है सरब तो जिंदा ही रहता है ऐसे भी नहीं कि सदय अमर रहता है दो-तिन खाल बदलीकर फिर मर जाएंगे वहां बें तुम समय पर एक शरी छोड़, फिर दूसरा लेते हो, जानते हो, अभी हमें घरब में जाना है, वहां तो है योगबल की बात, योगबल से तुम जनमते हो, इसलिए अमर कहा जाता, आत्मा कहती, अब हम बुड़ा हो गया हूं, शरीर पुराना हुआ, साक्षत कार हो जाता, अब हम जा पाप तो कोई होते नहीं, जो भोगना पड़े, गरब महल में आराम से रहते हैं, और कोई बात नहीं, ना ही कोई गंदी चीज खिलाते हैं, जिससे बिमार हो जाएं, बाप कहते बच्चे, अब तुम्हें निर्वान धाम जाना है, ये दुनिया बदलनी है, पुरानी से न आने निकलते, सत्यों में एक ही बच्चा पैदा होता, योगबल से, वहां विकार से, यहां तो विकार से, चार-पांच बच्चे पैदा करते, सत्यों और कलियों में बहुत फर्थ हैं, तो बाप कहते नई दुनिया, फिर पुरानी कैसे होती है, उसमें आत्मा कैसे चुरा बजाती है दे रूपी ड्रेस लेती है फिर यहीं छोड़कर मूलवतन पहुंचती है अपना पार्ट बजाती है जगह बदलती नहीं अपने अपने धरम में अपनी जगह पर नंबरवार खड़े होंगे फिर नंबरवारी नीची आना है इसने चोटे-चोटे मॉडल्स बनाक रखते मूलवतन के सब धर्मों का अपना-पना सेक्षन है देवी देवता है पहला धरम फिर नंबरवार आते हैं नंबरवारी जाकर रहेंगे तुम भी नंबरवार पास होती हो उन माक्स के हिसाब से जगह लेते हो बाप की पढ़ाई कल्प में एक बार होती है तुम आत् कितनी छोटे है और शरी कितना बड़ा सब याई जाकर बैठेंगी मूलवतन में सब जूति विंदु आत्मा यस-ięcy, सटार माफिक, इसंडार बैठ चाहेंगी । बहुत थोड़ी जगे में, नस्दीक में जाकर रहती हैं, मनिश्यों का जाड कितना बड़ा है, मनिश्यों को तो जगे चाहिए न, चलने, फिरने, खेलने, पढ़ने, नोकरी करने के लिए, सब कुछ करने के लिए जगे चाहिए, निराकारी दुनिया में आत्माओं की छोट कैसे रहते हैं, फिर कैसे अलग-अलग होते हैं नमबरवार, ये बाते तुमें कल्प-कल्प बाबा की सुनाते, बाकि सब्सक्राइब पढ़ाई, उनको रूहानी पढ़ाई नहीं कह सकते, अब तुम चानते हो कि हम आत्मा है, आई माना आत्मा, माई माना मेरा, ये शरीर ह मनुषे नहीं जानते, उनका सदैव दैहिक समन्द रहता, सत्यू में भी दैहिक समन्द होगा, प्रंतु वहां तुम आत्म अभिमानी रहते हो, ये पता पढ़ता है कि हम आत्मा हैं, ये हमारा शरीर बूड़ा हो गया, इसलिए हम आत्मा एक शरीर छोड़, अब दूसरा ले रही है, मुझने की कोई बाती नहीं, तुम बच्चों को बाप से राजाई लेनी है, जरूर बेहद का बाप है न, मनुषे जब तक ज्यान को पूरा नहीं समझते, तब तक अनेक प्रश्न पूछते रहते हैं, ज्यान है तुम ब्रामनों को, तुम ब्रामनों का वास्त वह 強 उotherap है उनकी मनुष्य के रूप में दिखाया हूआ। तुम ब्रहमन भी मनुष्य के रूप में हो। ब्रामनों को देवता नहीं कहा चाता। सच्चे सच्चे ब्रामनों तुम हो। ब्रहम्मा की औुलाद। वै kadar ब्रहम्मा की औुलाद नहीं पीछे आने वाले कोई मालूम नहीं पड़ता तुम्हारा ये विराठ रूप है ये बुद्धी में याद रहना चाहिए सारी नौलेज है जो तुम किसी को भी अच्छी रिती समझा सकते हो हमात्मा हैं बाबा के बच्चे हैं यह यथार्थ रिती समझ कर पक्का पक्का निश्चे कराओ कोई भी मिले तो पहले पक्का निश्चे कराओ कि आप आत्मा हैं आप शिव बाबा के बच्चे हैं और परमधाम से यहाए हैं पाइट पचाने पहले पक्का पक्का निश्चे कराओ ये तो यथात बात है सब आत्मों का बाप एक परमात्मा है सब उन्हे याद करते हैं, हे भगवान मनुश्यों के मुख से जरू निकलता है पर मात्मा कौन है ये बात कोई भी नहीं जानते है जब तक कि बाप आके समझाए बावा नहीं समझाया ये लक्षमी नारण जो विश्व के मालिक थे यही नहीं जानते थे तो रिशी मुनी फिर कैसे जान सकते है अब तुमने बाप द्वारा जाना तुम हो आस्तिक क्योंकि तुम रच्यता और रच्णा के आदिमर्ध्यंत को जान गए अब आप आस्तिक हो क्योंकि आप रच्यता और रच्णा को जान गए कोई अच्छिरिती जानते कोई कम बाबा समुख खाकर पढ़ाते फिर कोई अच्छिरिती धारण करते हैं और कोई कम धारण करते हैं पढ़ाई बिल्कुल सिंपल है और बड़ी भी है पढ़ाई सिंपल भी है और बड़ी भी है बड़ी मतलब बहुत valuable है बाप में इतना ज्यान है जो सागर को स्याही बनाओ जंगल को कलम बनाओ पूरी पृत्वी को कागच बनाओ विद्या की देवी सरस्वती भी लिखने बैठे तो इस ज्यान का अंत नहीं पाय जा सकता बाबा सहज करके समझाते बाबा को जानना है और स्वदर्शन चक्रधारी बनना है बस शिव बाबा को जानना है स्वदर्शन चक्रधारी बनना है बस अच्छा मेटे बीचे सिक्के लदे बच्चो प्रती मात पिता बाप तदका याद प्यार गुड मॉर्णिंग रुखानी बाप की रुखानी बच्छों को नमस्ते रुखानी बच्छों की रुखानी बाप तदको याद प्यार नमस्ते गुड बॉर्निंग शुक्रिया बाबा शुक्रिया धार्णा के लिए सार पहली पॉइंट है सदा याद सहज बनी रहे सदा, याद, सहज बनी रहे उसके लिए चलते फिरते चिंतन करना है हम आत्मा है परमधाम निवासी आत्मा हम यह पार्ट बचाने आई है बाब भी परमधाम में रहते हैं और ब्रह्मातन में आई है जिसे रूहानी बाप से आत्मा का प्यार है ऐसे आपस में रुहानी प्यार से रहना है आत्मा का आत्मा से प्यार हो शरी से नहीं आत्मा का आत्मा से प्यार हो शरी से नहीं आत्म अभिमानी बनने का पूरा पूरा अभ्यास करना है अटेंशन से सुनेंगे सदा याद सहज बनी रहे उसके लिए चलते फिरते चिंतन करना है हम आत्मा है परमधामनिवासी आत्मा या पार्ट बचाने आई हूँ बाबा भी परमधाम में रहते हैं और वो ब्रह्मातन में आए हैं जैसे रुहानी बाब से आत्मा का प्यार है ऐसे आपस में रूहानी प्यार से रहना है आत्म का आत्म से प्यार हो शरी से नहीं आत्म अभिमानी वनने का पूरा-पूरा अभ्यास करना है वर्दान है हद की कामनाओं से मुक्त रहे सर्व प्रशनों से पार रहने वाले सदा प्रसन चित भव हद की कामनाओं से मुक्त रहे सर्व प्रशनों से पार रहने वाले सदा प्रसंचित भव जो बच्चे हद की कामनाओं से मुक्त रहते हैं उनके चेरे पे प्रसंथा की जलक दिखाई देते हैं हद की चोटी-चोटी इच्छाएं कई वार मन में बहुत दिक्कत करती रहती है उल्जन पैदा करती है तो भावनी का जो हद की कामना उसे मुक्त है उन्हें कुछ नहीं चाहिए तो उनके चेरे पे प्रसंता की जलक दिखाई देती है प्रसंचित कोई भी बात में कभी प्रसंचित नहीं होता वो सदा निस्वार्थी और सदा सभी को निर्दोश अन्भव करेंगे किसी और के उपर कभी दोश नहीं रखेंगे चाए कोई भी परसिती आजाए चाए कोई आत्मा हिसाब किताब चुक्तू करने वाली सामना करने वाली आती रहे चाए शरी का करम भोगाए लेकिन संतुष्टा की कारण सदा प्रसंचित रहेंगे ऐसी आत्मा किकी अंदर से संतुष्ट है इसलिए वो प्रसंच रहेगी सरल शब्दों में हमें हद की कामनाउं से परे रहना है तब प्रसंचित रहेंगे, संतुष्ट रहेंगे और कभी किसी पर दोश नहीं रखना सब आत्माई निस्वात निरदोश है स्लोगन है व्यर्थ की चेकिंग अटेंशन से करो अलबेलेपन की रूप से नहीं मेरा व्यर्थ कहां-कहां चिपा हुआ है अटेंशन से चेकिंग करो कई उपर-उपर से कहते हैं मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ नहीं बहुत सा समय हमारा व्यर्थ देखने में कभी सुनने में कभी सोचने में बिन-बिन तरीके से जाता है उसकी चेकिंग अच्छे से करनी है अलबेलेपन से नहीं ओम शान्ते और अब यह है एक बहुत अच्छी वीडियो भी जरूर देखे